नमस्कार, जय हिंद स्टूडेंट्स। आप में से मैक्सिमम बच्चे जिनका o level हो गया है उनको गवर्नमेंट ने एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया है, और जो बच्चे a level कर रहे हैं आपको ये भी जानकारी होगी कि उन लोगों को o level और CCC दोनों के सर्टिफिकेट मिलेंगे। जिन बच्चों ने CCC पास कर लिया है और o level के लिए अपग्रेड कर रहे हैं, तो मैं आज की डेट में उनसे कहूंगा कि CCC करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग या तो ओ या फिर a level करिए, because उससे फ़ायदा ये मिलेगा कि आप लोगों को पिछले सारे सर्टिफिकेट गवर्नमेंट फ्री देगा। तो एक सर्टिफिकेट तो आपको दिखाई दे रहा है कि जिन लोगों ने a level पे स्विच किया है उनको गवर्नमेंट ने o level का ये मुफ्त सर्टिफिकेट दिया है, और इस सर्टिफिकेट से आप वैसे ही वाकिफ होंगे। तो मेरा को सवाल आप लोगों के दिमाग में, बहुत सारे लोगों के पास, मेरे पास ये क्वेश्चन आता है, क्या सर हम लोग ये सर्टिफिकेट अगर हमारे पास नहीं है और जो निलिट ने फ्री सर्टिफिकेट दिया है, क्या ये दोनों एक है? आज का वीडियो इसी को लेकर है, और फिर डिजिटल सिग्नेचर्स को लेकर भी बड़े क्वेश्चन आते हैं, वो भी हम डिस्कस करते हैं। एक चीज और आपको बता दूं कि आप लोगों के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उनके कोई ग्रेड नहीं होते, इसीलिए बहुत सारे बच्चे मुझसे इंक्वायर करते हैं कि जो प्रोजेक्ट सर हम लोगों ने जमा किए हैं उनमें आपका कोई ग्रेड नहीं दिखाई दे रहा। बच्चों वो ग्रेड नहीं होता, आप लोग कोई भी सर्टिफिकेट देखेंगे वो आप लोगों को प्रोजेक्ट में कोई भी ग्रेड शो नहीं करेगा, क्योंकि प्रोजेक्ट जो होता है एक फॉर्मेलिटीज के लिए आपका जरूरी है, बस इसमें कोई नंबर या मार्क्स नहीं होते, इसीलिए आप उसके लिए डैश लिखा रहता है, आप उसको लेकर परेशान ना होइएगा। अब चलिए वीडियो को डिटेल में देखते हैं। आप लोगों को मैंने बहुत पहले ही एक वीडियो में बता दिया था कि जो भी बच्चे निलिट्स के आगे के कोर्सेज कर रहे हैं वो सारे कोर्सेज वालों को पीछे के सर्टिफिकेट्स फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। जैसे कि जिन स्टूडेंट ने a level पास करने के लिए शुरुआत की और उनके जैसे ही फर्स्ट 4 पेपर क्वालिफाई हो जाएंगे, निलिट उनको फ्री में o level certificate देगा, जैसा कि आपको स्क्रीन पर इस कैंडिडेट का दिख भी रहा है o level certificate. जो लोग o level कर रहे हैं और o level का जैसे ही M1 paper qualify हो जाएगा, निलिट उनको फ्री में CCC certificate देगा। इसका वीडियो मैं ऑलरेडी बता चुका था पहले से भी। हाँ, एक चीज और आपको बता दें, a level वालों को o level का भी सर्टिफिकेट मिलेगा और CCC का भी सर्टिफिकेट मिलेगा। तो o level a level वालों को दोनों का फायदा मिलेगा, because उन्होंने M1 paper पहले क्वालिफाई कर लिया था और साथ ही साथ आप लोगों के 4 पेपर क्वालिफाई होने के बाद o level के इक्विवेलेंट भी हो गए थे। अब ये सर्टिफिकेट, बात आती है कि क्या ये सर्टिफिकेट o level की जगह लगाया जा सकता है। चलिए पहले पूरी चीज डिटेल में समझते हैं। इस सर्टिफिकेट में कुछ चीजें जो इंपॉर्टेंट हैं उन पर ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला तो आपका सर्टिफिकेट नंबर, साथ ही साथ इसमें लिखा भी हुआ है कि ये o level आपका क्वालिफाई किया गया है जो कि IT से है। o level दो तरीके के होते हैं बच्चों, एक IT वाला और एक CHM यानी हार्डवेयर वाला। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि आप लोगों का इसमें लिखा हुआ है कि NSQF level, national skill framework level 4 का ये सर्टिफिकेट है, यही सबसे इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ आप लोगों को यहाँ पे निलिट का लोगो भी दिया हुआ है। इसके साथ साथ अब मैं ये तो बात बता रहा हूँ, इसके लिए कुछ बच्चों का कहना है कि सर ये सर्टिफिकेट हमारा ऑथेंटिकेट कैसे करें, यानी कि डिजिटली साइन कैसे करें, वो भी देख लीजिए आगे हाथों।
सर्टिफिकेट को डिजिटली साइन करने के लिए आप लोगों को दो अलग अलग सॉफ्टवेयर चाहिए, कोई भी एक ले लीजिए। जैसे मेरी स्क्रीन पर इस समय फॉक्सिट रीडर खुला हुआ है और आप चाहें तो एक्रोबैट रीडर ले सकते हैं। आपके पास नेट एक होना चाहिए और साथ ही साथ इसका लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड होना चाहिए। अब इस सर्टिफिकेट के लिए आप लोगों को सिंपल इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे ये सर्टिफिकेट का वैलिडेट करने का ऑप्शन आता है। आप इसे सिग्नेचर को जाइए और यहाँ से सिग्नेचर को शो सिग्नेचर कर लीजिए। बस ओके करते ही ये आपका सिग्नेचर वैलिडेट हो जाएगा और इसके बाद ही प्रिंट कराइए। लेकिन याद रखिएगा ये सिग्नेचर वैलिडिटी जो है या सिग्नेचर जो डिजिटल है वो जिस सिस्टम पे आप करेंगे उसी सिस्टम में सेव हो जाता है। अगर आप लोग दूसरे सिस्टम में इसको फिर से खोलेंगे तो फिर से क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। इसलिए बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे को मैसेज कर देते हैं, व्हाट्सअप कर देते हैं कि सर हमें ये सर्टिफिकेट टिक लगा के दे दीजिए, तो आपके लिए बेकार है क्योंकि मैं यहाँ से डिजिटली साइन भी करूंगा तो भी अगर आप लोग इसे घर पे खोलेंगे तो फिर से क्वेश्चन मार्क आएगा, आपको ये खुद ही करना होगा। अब मैं आप लोगों को निलिट के NSQF level जो होता है, नेशनल स्किल फ्रेमवर्क नेटवर्क, जिसके द्वारा ये तय किया जाता है कि कौन सी डिग्री किसके इक्विवेलेंट होगी। तो इसकी अगर मैं आपको लिस्ट दिखाऊं तो आप लोगों को दिखाई देगा कि o level का जो IT है वो आपके लेवल 4 का है और 540 घंटे का ये कोर्स है। सेम सर्टिफिकेट पे भी लिखा हुआ है और आप लोगों का जो o level वाले बच्चों का ओरिजिनल सर्टिफिकेट मिलता है उस पर भी मेंशन होता है। इसका मतलब ये है कि आप लोगों को जो निलिट ने फ्री सर्टिफिकेट दिया है वो o level IT का बराबर है, यानी कि आप लोगों के अगर ए लेवल पास कर लिया है तो आप लोगों का ये जो फ्री सर्टिफिकेट जिसको निलिट ने आपको प्रोवाइड किया है आप उसे यूज कर सकते हैं। CCC का भी सर्टिफिकेट जो आपको फ्री में मिलता है वो NSQF level 2 है, लेकिन इसमें एक दुर्भाग्य की बात है कि किसी समय पे NSQF level 3 होता था और अब दिसंबर के बाद के जितने भी बच्चे हैं इनको NSQF level 2 का सर्टिफिकेट मिलेगा। इसका एक प्रभाव आपको आने वाले समय पे मिलेगा कि बहुत सारी गवर्नमेंट जॉब में जहां CCC मांगा जाता था वो CCC की जगह उसका बड़ा जैसे कि ECC या CCC plus मांगना शुरू करेंगे, because वो NSQF level 3 में आ जाते हैं। तो बच्चों ये एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक था। अब देखिए ए लेवल का सर्टिफिकेट जो है वो NSQF level 5 में आ जाता है। तो आप लोगों के लिए ये चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको लेके कंफ्यूज मत होइएगा। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हैं कि सर हमारा जो सर्टिफिकेट फ्री में मिला वो देखने में अलग है, जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट होता है, तो क्या हम यूज़ कर पाएंगे? तो जवाब है हाँ, यूज़ कर पाएंगे। इसके साथ एक और अच्छी चीज़ आपने निलिट के लिए निलिट ने प्रोवाइड की है कि आप अपना डैशबोर्ड ओपन करेंगे और जैसे जैसे आप लोगों ने अपना क्वालिफाई किया है सर्टिफिकेट्स या पेपर्स, आप लोगों को फ्री पेपर वाइज या सर्टिफिकेट्स भी प्रोवाइड करेगा। मॉड्यूल वाइज सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के लिए बच्चों अपना डैशबोर्ड ओपन करिएगा। आप डैशबोर्ड ओपन करेंगे, साइड में यहाँ पे दिखेगा आपको मॉड्यूल वाइज सर्टिफिकेट। तो आप लोगों के अगर जितने पेपर क्वालिफाई हो गए, पहले Module certificate के लिए 150 रुपीज चार्ज लगते थे, अब निलिट ने आप लोगों को ये फ्री प्रोवाइड करना शुरू कर दिया है।
तो जैसा कि आप लोगों को स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, इस कैंडिडेट के 4 पेपर्स क्वालिफाई हो गए हैं और इस कैंडिडेट के पेपर क्वालिफाई होने के साथ साथ आप लोगों का सर्टिफिकेट, मॉड्यूल वाइज सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आ जाता है कि module wise certificate for revision 5 onwards will be proceed automatically upon the modules completion, Nielit candidate need not require to apply for that. तो इस बच्चे का जैसे ही सर्टिफिकेट, अभी तो प्रोजेक्ट यूं कह सकते हैं सर्टिफिकेट्स के लिए थोड़ा वेट करने का है क्योंकि अंडर प्रोसेसिंग यहाँ पे दिखा रहा है। जल्दी ये जैसी प्रोसेसिंग खत्म हो जाएगी आपको पेमेंट करने की जरूरत नहीं है और ये फ्री में डाउनलोड हो जाएंगे। तो मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि आप लोगों में से जितने भी बच्चों को ये फ्री सर्टिफिकेट मिल रहे हैं, पाइथन का मिल रहा है, वेब डिजाइनिंग का मिल रहा है, इसको फ्री में भी डाउनलोड करके रख लीजिए, ये आपके लिए बड़ा हेल्पफुल रहेगा। Module certificate बच्चों कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा और ये फ्री में डाउनलोड हो जाएगा। इसको भी आप डिजिटली वेरीफाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, और इसका भी प्रिंट आउट निकाल के अपने पास रख सकते हैं। तो ये एक अच्छी इन्फॉर्मेशन है कि आप लोगों को जो फ्री सर्टिफिकेट अलॉट हो रहे हैं वो सब आप लोग उसका भरपूर फायदा उठाइए। मिलते हैं अगले इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस में। और आप लोगों के जुलाई के बैच भी शुरू हो रहे हैं बच्चों, जो बच्चे जुलाई के लिए एनरोल हो रहे हैं वो हमारे एप्लीकेशन पे जाकर अपना जुलाई बैच में एनरोल करा लें ताकि जुलाई के ओ और ए लेवल के कोर्सेज उनको कंटिन्यू करने को मिल जाए। साथ ही साथ हम लोगों को आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा ऑफर भी लेकर आने वाले हैं क्रिसमस में। ये ऑफर है उन बच्चों के लिए जिनके पास कोई टाइपिंग या डीसीए डीसीए सर्टिफिकेट नहीं है। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन लोगों के पास स्किल है, उन्होंने आता है, काम सीख रखा है, काम कर भी रहे हैं, लेकिन कोई एक अच्छा ऑथराइज सेंटर से सर्टिफिकेट नहीं है। तो आप लोग ये क्रिसमस में ऑफर का फायदा उठाइएगा। आपको typing, DCA, DCA accounts, DTP, GST, programming, CAD, computer aided based designing, इनमें से कोई भी सर्टिफिकेट जो आपको चाहिए वो सर्टिफिकेट्स आप लोग उस दिन 300 रुपये में पा पाएंगे। इसको लेकर मैं अभी कल ही एक नया वीडियो डालूंगा, जरूर वीडियो देखिएगा और साथ ही साथ जो हमारे ऑथराइज सेंटर है उनसे कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा। हमारी वेबसाइट पे आप जाकर iceacademy.co.in पे जाकर आप हमारी ब्रांचेस लिस्ट देख सकते हैं। उसमें आप जिस भी सिटी में रहते हो उसके नियर बाई ब्रांच में जाकर आप वहां से भी सर्टिफिकेट के लिए रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। इसकी पूरी लिस्ट आप लोगों को यहाँ पे दिखाई दे जाएगी। तो मिलते हैं बच्चों अगले वीडियो में, और बहुत ही एक्साइटिंग होने वाला है ये नया साल। Good bye, take care.